Very good morning, modern stars. How are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at home. Students, take out your Hindi grammar books and open page 15, chapter 3, संज्ञा। संज्ञा बच्चों नाउन को कहते हैं, हिंदी में संज्ञा नाउन को कहते हैं। आइए पढ़ते हैं संज्ञा होती क्या है, ठीक है। आज दिवाली है, पूरे बाजार, पूरा बाजार सजा हुआ है। रानी और दीपू भी वहाँ गए हैं। लोग सजावट के का सामान खरीद रहे हैं। बच्चे पटाखे की दुकान पर खड़े हैं। सड़क पर काफ़ी भीड़ है। कई गाड़ियाँ फंसी हुई हैं। एक बूढ़ी औरत सड़क पर उदास खड़ी है। एटीएम के बाहर लोग खड़े हैं। ऊपर दिए गए रंगीन शब्दों में शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान या भाव का नाम है, ठीक है। जैसे इन्हीं को हम संज्ञा कहते हैं। किसी भी इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी व्यक्ति, वस्तु या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो आइए देखते हैं कि संज्ञा की क्या क्या है इनमें। तो सबसे पहले तो हम अगर व्यक्ति की बात करें तो व्यक्ति या पर्व में आपका दिवाली आ गया, रानी, दीपू, भीड़, बच्चे, औरत, लोग, ये सारे आपके व्यक्ति या पर्व में आ गए। वस्तु में सामान, पटाखे, गाड़ियाँ, स्थान में बाजार, दुकान, सड़क, एटीएम, और भाव में आपका है सजावट, उदासी, उदास, ये आपका भाव हो गया। तो संज्ञा की डेफिनेशन आपकी क्या हुई? किसी व्यक्ति, किसी प्राणी, वस्तु के स्थान के नाम या भाव को संज्ञा कहते हैं। तो आप अपनी कॉपी में सबसे पहले क्या लिखेंगे? पाठ तीन संज्ञा, और आप लिखेंगे किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान के स्थान या के नाम या भाव को संज्ञा कहते हैं, ठीक है। इतना आप अपनी कॉपी में संज्ञा की डेफिनेशन के रूप में लिखेंगे। क्या लिखेंगे? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान के नाम या भाव को संज्ञा कहते हैं। फिर उदाहरण के रूप में आप व्यक्ति लिखेंगे। व्यक्ति में, में आप लिखेंगे रानी, दीपू, भीड़, ये सारे वस्तु लिखे करके ये, स्थान में ये और भाव में ये, आप इतना उदाहरण लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको देखना है संज्ञा के भेद। तो संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, भा, जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? किसी भी इंसान का नाम हो, स्थान का नाम हो, फूलों का नाम हो, फलों का नाम हो, खेलों का नाम हो, ये सारा आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है। किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, इतना लिखने के बाद आप इसका उदाहरण ये लिखेंगे। हम्म कहीं कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, आप अपनी कॉपी में ऐसे ही नोट डाउन करेंगे। आइए पढ़ते हैं इस व्यक्तिवाचक संज्ञा में क्या क्या लिखा हुआ है। व्यक्तिवाचक संज्ञा में आपका लिखा है, मेरा नाम सौरभ है, मैं आगरा में रहता हूँ, यहाँ ताजमहल है, उसे शाहजहाँ ने बनवाया था। मैं दीपू और सनी के साथ उसे देखने गया था, साथ में पिताजी भी थे, उनका नाम अमित मौर्य अमित शर्मा है। पिछले सप्ताह वे दिल्ली गए थे, दिल्ली देश की राजधानी है। यहाँ पर जो रंगीन शब्द लिखे हैं वो क्या है आपके जातिवाचक संज्ञा है। जैसे व्यक्तियों का नाम क्या क्या है इसमें, सौरभ, ठीक है, आगरा, ये सा सॉरी सौरभ, अमित, ये सारे क्या हैं आपके, दीपू, सनी, ये सब आपके व्यक्तियों के नाम हो गए। स्थान में क्या क्या लिखा है, ताजमहल, आगरा, दिल्ली, ये सारे स्थानवाचक हो गए। फल में क्या है, फलों के नाम हो गए। फलों के नाम में आपका सेब, अमरूद, नारंगी, केला, बहुत सारे फल आते हैं। खेल में हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट, ये सारे आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। तो इसको आपको कैसे लिखना है अपनी कॉपी में, मैंने आपको पहले ही बताया है। सबसे पहले आप व्यक्तिवाचक संज्ञा डालेंगे और ये लिखेंगे इसकी डेफिनेशन, साथ ही साथ आप व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण लिखेंगे। हम्म नेक्स्ट इसके बाद है आपकी जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा में क्या होता है, आइए देखते हैं। यह हमारा विद्यालय है, यहाँ पर बहुत से छात्र छात्राएं पढ़ते हैं। हमारी कक्षा में पाँच, हमारी कक्षा में पचास छात्र छात्राएं हैं। हमारे शिक्षक हमें सभी विषय पढ़ाते हैं। विद्यालय में एक खेल का मैदान है और एक प्रयोगशाला भी है। यह बहुत, यहाँ बहुत से पेड़ पौधे लगे हुए हैं। हम्म इसमें जो भी आपको दिया हुआ है जातिवाचक संज्ञा है। जितने भी कलर्ड आपके वो दिए हुए हैं सब आपके जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। तो जातिवाचक संज्ञा की डेफिनेशन क्या होगी? जो संज्ञा किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान या वस्तु की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। एग्जाम्पल में जैसे नदी, पहाड़, कमरा, अध्यापक, देश, लड़की, खिलौना आदि। भाववाचक संज्ञा में क्या होता है? किसी के भाव को बताने वाली संज्ञा भाववाचक संज्ञा कहलाती है। तो आप अपनी कॉपी में भाववाचक संज्ञा की डेफिनेशन लिखेंगे और उदाहरण में ये पांच उदाहरण लिख सकते हैं। ठीक है, कोई भी डाउट हो आप मुझसे पूछ लीजिएगा और आपको अपनी कॉपी में इसे as it is note down करना है। नहीं समझ में आया हो तो आप एक बार मुझसे और पूछ सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं आपको एक बार और बता देती हूँ कि आपको अपनी कॉपी में वर्क कैसे करना है। सबसे पहले आपको डालना है पाठ तीन संज्ञा, पार्ट तीन संज्ञा डालने के बाद में आप संज्ञा की डेफिनेशन लिखेंगे। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान के नाम या भाव को संज्ञा कहते हैं। फिर व्यक्ति डाल के या पर्व डाल के आप इसको लिखेंगे, वस्तु डाल के इसको लिखेंगे, स्थान डाल के इसको लिखेंगे और भाव डाल के इसको लिखेंगे। उदाहरण हो गए संज्ञा के। नेक्स्ट आपको लिखना है व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा लिख करके आप ये डेफिनेशन लिखेंगे पूरी। किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट उदाहरण में आप ये ऐसे ही लिखेंगे जैसे लिखा हुआ है, इसको एज इट इज़ लिख देंगे, ठीक है। फिर आप हेडिंग डालेंगे जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा हेडिंग डालने के बाद में आप ये डेफिनेशन लिखेंगे और ये उदाहरण लिखेंगे। हम्म उदाहरण लिखने के बाद में नेक्स्ट आप डालेंगे हेडिंग भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा की डेफिनेशन लिख के ये उदाहरण लिखेंगे। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ करके तभी करिएगा कॉपी में, गलत मत करिएगा बच्चों। आई होप आपको समझ में आया होगा। प्रॉपरली एक्सप्लेनेशन के साथ में आप इसको अच्छे से लिखिएगा और इसकी डेफिनेशंस को भी लर्न करिएगा। Thank you, have a nice day to all.